जैसे कि आप जानते हैं सर, हम दूसरे पहाड़ पे आ चुके हैं और ये जो है हमको भी नहीं पता है, यहाँ पे बता रहे हैं मामा जी की जो है ये दुर्गा मंदिर है। दुर्गा मंदिर का रास्ता है, यहाँ पे चल के देखते हैं ऊपर, आपको हम भी दिखाते हैं कैसे दुर्गा मंदिर है, दर्शन करवाते हैं माता के। ये देखिए कुछ गांव के निवासी हैं, ये आपको बताएंगे, हम इनसे मिल रहे हैं और ये आपको स्पष्ट तरीके से बताएंगे कि जो हम भी पहली बार आ रहे हैं यहाँ पे। बताइए भैया, कौन सा मंदिर है?
यहाँ दु, दुर्गा महारानी का है मंदिर और बहुला धाम कृष्ण भगवान का।
अच्छा, जैसे कि इनने बताया है कि जो है कृष्ण भगवान का मंदिर है, दुर्गा माता का और भोला भगवान का।
बहुला
चलो आपको ले चलते हैं ऊपर, चल के दर्शन करवाते हैं।
कहाँ से आ रहे हैं भैया?
पता कहाँ से पानी बह के।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पहले से ही नाम लिख रखा है, पहले से ही जो है इतने समर्थक हैं कि हमारे आने से पहले ही हमारा नाम लिख रखा है। और ये देखिए, ये जमुना जी के तट पे है मंदिर। हम दूसरे पहाड़ पे आ चुके हैं। ये सामने देखिए, बहुत ही बढ़िया नज़ारा है। चलिए आपको ले चलते हैं मंदिर की ओर। ये सामने एक प्राचीन मंदिर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक सामने वो पहाड़ आपको दिख रहा होगा, पहले हम उसी पहाड़ पे थे, उसके ही अपोजिट साइड पे ये दूसरा पहाड़ है, आप देख सकते हैं।
ये हमारे मित्र थक चुके हैं।
ब्रजेश जी और ब्रजेश के मामा चढ़ाई चढ़ चढ़ के जो है थक चुके हैं। <laughs> देख सकते हैं आप, बहुत ही बढ़िया दृश्य है। यमुना जी का किनारा और लहराता हुआ पानी यमुना जी का। ये देखिए, आपको मंदिर की ओर ले चलते हैं। देखिए हम आपको मंदिर की ओर ले चलते हैं। ये सामने अंदर मंदिर का दृश्य है जो है
जो यहाँ रहते बुढ़े हो
भगवान कृष्ण जी की मूर्ति और भी जो है ये यही बाबा थे यहाँ पे तपस्या करते थे।
हमारे घर के नज़दीक है तीन किलोमीटर।
और शंकर भगवान का मंदिर है यहाँ पे, शिवलिंग वगैरह आप देख सकते हैं सामने है।
हम लोग यहाँ वहाँ कुछ नहीं है।
ये देखिए सामने शिवलिंग और ये माता रानी का मंदिर है।
फिर तारे शहर इधर।
और पानी की व्यवस्था है, पानी की व्यवस्था पर।
हम ये देखिए हम मंदिर के बैक साइड आ गए हैं। बहुत ही बढ़िया दृश्य है यहाँ से भी जो है। मंदिर के पीछे ये पहाड़ का एंडिंग पॉइंट है, आप देख सकते हैं। बहुत ही ऊंचाई पे है हम लोग। और ये सामने यमुना जी आपको जो है क्लियर नज़र आ रही होंगी यहाँ से। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, दूर दूर तक जो है आपको अगर नज़र आएगा तो खेत के अलावा और कुछ नज़र नहीं आएगा, खेत और पेड़ के सिवा कुछ नहीं है। और पहले हम जो जिस पहाड़ पे गए थे वो पहाड़, वो सामने वाला पहाड़ आप देख रहे हैं, ब्रजेश जी आपको दिखा रहे हैं वो सामने देखिए, बहुत ही बढ़िया दृश्य है। लोग ज़रूर आए यहाँ पे जो है इस डेस्टिनेशन पे। बहुत ही प्राचीन मंदिर है यहाँ पे जो है।
सही आ रही है,
ये देखिए दोस्तों, ये सामने जो है जो जैन मंदिर के बारे में हम बता रहे थे आपको, ये सामने अब बहुत ही बढ़िया दृश्य नज़र आ रहा है। ये सारे जितने भी पाँच छः मंदिर हैं ये सारे जैन मंदिर हैं, बहुत ही प्राचीन मंदिर हैं।
सही आ रही है। हाँ बढ़िया है।
हम भी देखिए इधर सामने खड़े हैं।
वो वहाँ से चलना है इधर से।